स्वागत है दोस्तों trickskaadda में फिर से आप सभी का एक बार स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे 1 जून का current affairs, जिसमें आप सभी को 15 क्वेश्चन रहेगा इसमें, जिसमें 10 क्वेश्चन 1 जून का रहेगा और 5 क्वेश्चन पिछले 6 मंथ का रहेगा, जो आप सभी के लिए रिवाइज के लिए ये 5 क्वेश्चन दिया जाएगा। तो दोस्तों आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है कि भारत में पिछले कुछ दशकों का सबसे बड़ा टिड्डियों का हमला हुआ है, यह किस महादेश से आया है? तो ध्यान दीजिएगा, इसका आंसर ऑप्शन बी होगा, यानी जो हाल ही में जो टिड्डियों का जो भारत में जो आक्रमण हो रहा है वह जो आया है वह कहाँ से आया है? तो अफ्रीका महादेश से आया है। इस बात को ध्यान रखिएगा, ध्यान दीजिएगा। अब इसको इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं टिड्डी को? तो लोकस इसको कहा जाता है, ध्यान दीजिएगा। और यह पहले जो आया है यह कहाँ से? तो अफ्रीका में था। अफ्रीका से यमन, यमन के बाद ईरान, ईरान के बाद पाकिस्तान, और पाकिस्तान होते हुए कहाँ आया है? तो भारत में आ गया है। और इसके लिए एफ ए ओ यानी फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने एक दिशा निर्देश भी जारी किया है, चेतावनी दिया है कि ये इसके आने से एक खाने की समस्या भी उत्पन्न होने वाला है, यानी ये भोजन बहुत अधिक करता है ये सब जो टिड्डी होती है। और ये जो टिड्डी होती है, आप स्क्रीन पे आ गया है, देखिए इसको, ये जो टिड्डी है ये क्या होती है? तो जो वर्तमान में जो हम लोग के यहाँ यानी जो भारत में जो टिड्डी होता है उसके अनुपात में इसका जो आकार होता है वो क्या होता है? तो बड़ा होता है। और टिड्डी जो भारत में आया है वो कितना प्रकार के भी आया है? तो 4 प्रकार के है। कौन कौन सा है? तो राजस्थानी टिड्डा, पेड़ वाला टिड्डा, प्रवाजक टिड्डा और बम्बई टिड्डा। तो इस प्रकार का है। तो चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिएगा तो अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रवासियों के लिए मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना का शुभारंभ किया है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए उत्तराखंड। ध्यान दीजिएगा, उत्तराखंड सरकार के द्वारा हाल ही में मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना का शुभारंभ किया गया है। अब इसमें देखिएगा, यानी जो प्रवासी जो लौट करके आए हैं, जो प्रवासी जो लोग हैं यानी दूसरे राज्य में जो कार्य करते थे वो अभी कोविड नाइन्टीन के कारण आए हैं, उनके लिए ये प्रवासी, प्रवासियों के लिए रोजगार योजना के लिए एक योजना प्रारंभ किया गया है। और आप लोग ध्यान दिए होंगे कि कुछ समय पहले एक होप होप पोर्टल भी लॉन्च किया गया था, यानी यह सभी बेरोजगारों के लिए था। जो होप पोर्टल था यह सभी बेरोजगारों के लिए था, जिसका यानी होप का पूरा नाम हेल्पिंग पीपल आउट एवरीवन, यानी होप पोर्टल हाल ही में लॉन्च किया गया था, वो सभी लोगों के लिए था। अब बात आई है यहाँ पे उत्तराखंड का, तो उत्तराखंड के अभी सीएम कौन है? तो सीएम है जो टी एस रावत, त्रिवेंद्र सिंह रावत। गवर्नर की अगर बात किया जाएगा तो कौन है? तो बेबी रानी मौर्य हैं। चलिएगा अगला क्वेश्चन के तो अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में बाडा ने लंबी दूरी की धाविका किरण जीत कौर पर बताइएगा कि कितने साल का प्रतिबंध लगाया है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी चार साल का प्रतिबंध किया है। ध्यान दीजिएगा। अब यह बाडा क्या है तो आप लोग को पता होना चाहिए कि जो ये जो बाडा एजेंसी है इसका पूरा नाम क्या होता है तो वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी। अब ये क्या होता है, ये इसमें खाने पीने पर टेस्ट किया जाता है, यानी उसको क्या कहा जाता है, डोप टेस्ट कहा जाता है। तो ये डोप टेस्ट में फेल होने के कारण इस पे चार साल का प्रतिबंध लगाया गया है। अब बाडा की बात आई है तो बाडा का जो स्थापना हुआ है कब हुआ है तो उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ है। इसका हेडक्वार्टर्स की बात अगर किया जाएगा तो मुख्यालय है जो कहाँ है तो कनाडा में है। और इसका जो अभी प्रेसिडेंट है वो कौन है तो बिंट्राड बांका है। चलिएगा अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो इसका ऑप्शन यानी चार साल का प्रतिबंध लगाया है। चलिएगा अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन को पर आ गया, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में एयरलाइंस कंपनी इंडिगो का स्वतंत्र निर्देशक किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी वेंकट रमनी सुमंत्रन। कौन है? तो वेंकट रमनी सुमंत्रन को हाल ही में इंडिगो का स्वतंत्र निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है। अब देखिएगा कि हाल ही में राजीव बंसल को नियुक्त किया गया था किसका? तो एयर इंडिया का। एयर इंडिया का निदेशक राजीव बंसल को नियुक्त किया गया था। अब विनय दुबे को हाल ही में गो एयर का नियुक्त किया गया था, यानी गो एयर का अगर निर्देशक अगर पूछा जाएगा तो कौन है? तो विनय दुबे और राजीव बंसल हैं जो एयर इंडिया का हैं। चलिएगा अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर आ रहा है, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस के रूप में कब मनाया गया? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, उनतीस मई को हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस के रूप में मनाया गया है। यानी इसी दिन नेपाल के तेंजिंग नोर्गे और न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी हैं जो क्या किए थे तो माउंट एवरेस्ट पर चढ़े थे। अब यहाँ पे माउंट एवरेस्ट की बात आई है तो माउंट एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? तो सागर माथा के नाम से इसको जाना जाता है। और भारत की जो प्रथम महिला थी जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी थी तो वो कौन थी? तो बछेंद्री पाल। तो इसका आंसर होगा यानी अंतर्राष्ट्रीय माउंट एवरेस्ट दिवस जो मनाया गया है वो कब मनाया गया? तो उनतीस मई को मनाया गया है। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने आठ सौ किलोमीटर सड़कों को हर्बल सड़क के रूप में विकसित करने की घोषणा किया है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा हाल ही में घोषणा किया गया है कि उसका जो आठ सौ किलोमीटर जो सड़क है उसको क्या किया जाएगा तो उसको हर्बल विकसित उस पर किया जाएगा।
अब ध्यान दीजिएगा कि जो हर्बल है, ये हर्बल सड़क क्या है, तो ध्यान दीजिएगा कि जो सड़क है यानी 800 किलोमीटर जो सड़क है उसके जो साइड यानी जो किनारा है, किनारे किनारे जो बहुत सारा जो नीम, बरगद, पीपल यानी औषधि युक्त जो जितना भी जो पेड़ पौधे होते हैं उसको लगाया जाएगा। ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे बात उत्तर प्रदेश की आई है तो उत्तर प्रदेश से रिलेटेड और भी क्वेश्चन को देखते हैं। जियो कम्युनिटी किचन जो प्रारंभ किया गया गूगल के सहयोग से, यह उत्तर प्रदेश में ही प्रारंभ किया गया है। और भी हम लोग पॉइंट को देखते हैं, यानी पहला जो हेल्थ एटीएम जो लॉन्च किया गया था ये भी लखनऊ में, उत्तर प्रदेश का जो राजधानी है लखनऊ, वहीं पे स्टेशन चार बाग जो स्टेशन है वहीं से इसको प्रारंभ किया गया है। अब उत्तर प्रदेश का अगर सीएम का अगर बात अगर किया जाएगा तो सीएम कौन है, तो योगी आदित्यनाथ है। और अगर राज्यपाल की अगर बात अगर किया जाएगा तो आनंदीबेन पटेल अभी राज्यपाल हैं। और लोकसभा में सीट अगर पूछा जाएगा तो उत्तर प्रदेश का सबसे अधिकतम है जो कितना है, तो अस्सी है। चलिएगा अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कुशल श्रमिकों के लिए रोजगार सेतु योजना का शुरुआत किया है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, ध्यान दीजिएगा, यानी मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा कुशल श्रमिकों के लिए रोजगार सेतु योजना प्रारंभ किया गया है। अब ध्यान दीजिए कि एक बात मध्य प्रदेश की आई है तो मध्य प्रदेश से भी बहुत सारा, मध्य प्रदेश में हाल ही में जीवन अमृत योजना प्रारंभ किया गया था। जीवन अमृत योजना जिसके तहत चूर्ण वितरित किया जाता है जो इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने के लिए दिया जाता है। उसके बाद क्या है, तो योजना है, तो जीवन शक्ति योजना जो है ये किस लिए है, तो मास्क बनाने से संबंधित है। प्रति महिलाओं को दो सौ मास्क बनाना है, उसको सरकार ग्यारह रुपये में मास्क को खरीदेगी। तो इस तरीके का सभी क्वेश्चन आप लोग ध्यान से पढ़ते रहिए। चलिएगा अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आया, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने लाख की खेती को अब कृषि का दर्जा दिया है, यानी कौन सा ऐसा राज्य है जो लाख की खेती को कृषि का दर्जा प्रदान किया है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, छत्तीसगढ़। यानी छत्तीसगढ़ राज्य सरकार के द्वारा हाल ही में जो लाख की खेती है उसको क्या दर्जा दिया गया है, तो उसको कृषि का दर्जा दिया गया है। और इसमें होता है क्या, तो इसमें कीड़ों को पाला जाता है। ध्यान दीजिएगा कि इसमें कीड़ा को पाला जाता है और उसका जो लिक्विड होता है वो, वो क्या करता है, वह लिक्विड को छोड़ता है। जो पेड़ पौधे का जो पत्ती होता है उस पर लिक्विड को छोड़ता है और क्या होता है, तो हार्ड होता है, तो हार्ड होता है उसे, और उसके बाद उसको से चूड़ी ये सब बनाया जाता है। तो हाल ही में कौन सा राज्य इस किया है, तो छत्तीसगढ़ है। अब आप लोगों को पता होगा कि हाल ही में छत्तीसगढ़ के जो पहले मुख्यमंत्री थे उनका निधन हुआ, उनका नाम क्या था, तो अजीत जोगी उनका नाम था। वर्तमान समय में छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री का अगर बात अगर किया जाएगा तो कौन है, तो भूपेश बघेल हैं। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर आ गया, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में एस ए आई के महानिदेशक जिनका कार्यकाल दो वर्ष के लिए बढ़ाया गया, उनका नाम क्या है? यानी हाल ही में कौन से ऐसे व्यक्ति हैं जो एस ए आई के महानिदेशक थे जिनका दो साल के लिए कार्यकाल बढ़ाया गया है? तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी होगा। संदीप प्रधान जी का हाल ही में दो साल के कार्य को बढ़ाया गया है। अब एस ए आई का पूरा नाम क्या होता है? तो ध्यान दीजिएगा, स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया होता है। क्या होता है? तो स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया होता है। इसका स्थापना किस वर्ष हुआ था? तो इसका स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था। इसका हेडक्वार्टर्स की बात अगर किया जाएगा तब कहाँ है? तो नई दिल्ली में है। इनके जो अध्यक्ष जो हैं वो कौन है? तो संदीप प्रधान है। चलिएगा अगला क्वेश्चन आ गया आपके स्क्रीन के ऊपर, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में एफएसडीसी की बाईसवीं बैठक की अध्यक्षता किसने किया है? तो यानी हाल ही में एफएसडीसी जो बैठक हुआ है बाईसवीं बैठक, उसका अध्यक्षता किसने किया है? तो किसने किया? निर्मला सीतारमन जी की हैं। अब ध्यान दीजिएगा कि एफएसडीसी का पूरा नाम क्या आता है? तो एफएसडीसी का financial stability and development council होता है। क्या होता है? तो financial stability and development council होता है। इसका जो बैठक का अध्यक्षता जो किया है वो किसने किया? निर्मला सीतारमन। निर्मला सीतारमन अभी भारत के वित्त मंत्री हैं। तो इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, यहाँ से आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये पिछले छह मंथ का है, यानी ये छह मंथ पूर्व का एक current affairs है, यानी ये सब रिवीजन के लिए यहाँ से आपको दिया जाएगा। दस तक जो current affairs था आपको रिसेंट था, अब यहाँ से यानी ग्यारह से लेकर के पंद्रह के बीच पिछले छह मंथ का current affairs रहेगा, इसको आप लोग ध्यान से पढ़िएगा। पहला क्वेश्चन है कि हम्बनटोटा बंदरगाह को लेकर के श्रीलंका ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो हम्बनटोटा बंदरगाह को लेकर के जो चीन ने जो समझौता किया है वो किसके साथ किया है? तो चीन के साथ समझौता किया है। ध्यान दीजिएगा, हम्बनटोटा बंदरगाह जो स्थित है वो कहाँ में स्थित है? तो ये श्रीलंका में स्थित है। किसके साथ समझौ जो समझौता किया है वो चीन के साथ किया है। एक और पाकिस्तान जो किया है, पाकिस्तान जो किया है वो ग्वादर पोर्ट बंदरगाह को लेकर के, ग्वादर पोर्ट बंदरगाह। कभी कभी तो क्वेश्चन ही कर देता है कि ग्वादर पोर्ट बंदरगाह है कहाँ, तो ग्वादर पोर्ट पाकिस्तान में है और ये पाकिस्तान जो है चीन के साथ समझौता किया ग्वादर पोर्ट बंदरगाह को लेकर के, समझे। तो अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर ध्यान दीजिएगा कि भारत का सबसे लंबा सड़क सेतु किस नदी पर स्थित है? यानी भारत का जो सबसे लंबा सड़क सेतु बनाया गया है वो किस नदी पर बनाया गया है? ध्यान दीजिएगा ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, यानी लोहित नदी। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी जो है लोहित नदी है, उस पर सबसे लंबा सड़क सेतु बनाया गया है। और सबसे लंबा सड़क सेतु का नाम क्या है? तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि भूपेन हजारिका सेतु, भूपेन हजारिका सेतु बनाया गया है, जिसका लंबाई कितना है? तो नौ दशमलव एक पाँच किलोमीटर है। तो इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। और ये जो बनाया गया है असम और अरुणाचल प्रदेश के बीच में बनाया गया है। चलिएगा अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़िएगा। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में एडीबी का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो ध्यान दीजिएगा ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, यानी हाल ही में मात्सुगु अशकावा को एडीबी का अध्यक्ष चुना गया है। अब एडीबी का पूरा नाम क्या होता है? तो एशियन डेवलपमेंट बैंक होता है। ध्यान दीजिएगा एशियन डेवलपमेंट बैंक होता है। इसका अध्यक्ष जो बनाया गया वो किसे बनाया गया? तो मात्सुगु अशकावा को बनाया गया है। अब ध्यान दीजिएगा कि पहले कौन थे? तो पहले जो थे यानी ताके ही हिके नकाओ, पहले कौन थे? तो ताके हिके नकाओ पहले जो थे इसके अध्यक्ष हुआ करते थे, लेकिन वर्तमान में चेंज हुए हैं। चलिएगा अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़िएगा। हाल ही में अतुल्य भारत रोड शो का जो आयोजन किया गया वह कहाँ पे किया गया है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी यानी सिंगापुर। हाल ही में जो अतुल्य भारत जो रोड शो जो आयोजित किया गया है वो कहाँ में किया गया? तो सिंगापुर में किया गया। ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़िएगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर आ गया, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में पूर्वी कालीमंतन किस देश का राजधानी बना है? ध्यान दीजिएगा, यानी ध्यान दीजिएगा कि किस देश की राजधानी बना है। ध्यान दीजिएगा राजधानी यहाँ पे छूट गया, यानी पूर्वी कालीमंतन किस देश का राजधानी बना है? तो ध्यान दीजिएगा इसका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ध्यान दीजिएगा इंडोनेशिया की जो नई राजधानी बनी है वो कहाँ बनी है? तो पूर्वी कालीमंतन बनी है। अब और भी राजधानी कुछ चेंज हुए, जैसे म्यांमार की जो राजधानी है वो कहाँ है? तो नई पाइताब है। उसके बाद अगर श्रीलंका की भी राजधानी हाल ही में चेंज हुआ तो श्रीलंका की क्या है? तो जयवर्धनेपुरम कोटे में है। हाँ, तो जयवर्धनेपुरम कोटे में है। तो ये आज का पंद्रह current affair क्वेश्चन था। अब देखिए आज का होमवर्क के लिए आपको एक क्वेश्चन दिया गया है, इसका जवाब आप लोग कमेंट में जरूर दीजिएगा। सभी लोग जितने स्टूडेंट देख रहे हैं सभी लोग जरूर दीजिएगा। यानी वर्तमान समय में बीसीसीआई के सीईओ कौन है? ऑप्शन आपके स्क्रीन के ऊपर ध्यान दीजिएगा। तो अगर ये current affairs आपके लिए यूजफुल है, आपको इंपॉर्टेंट लग रहा है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन को प्रेस कर दीजिएगा। और हमारा gk/gs का जो लाइव क्लास चलता है वो ग्यारह बजे से चलता है, तो लाइव क्लास से आप लोग जरूर जुड़ें। धन्यवाद, जय हिंद।